और कोई चाहता है कि रिटार्मेंट के बाद उसके पास अतना पैसा हो कि वो अपनी आगे की जिन्दगी अच्छे से जी सके हर किसी के मन में सभार रहता है कि साट साल के होने के बाद हमारे पास कहां से पैसा आएगा और आगे की जिन्दगी हम कैसे जीवनेयापन करेंगा तो आज की इस वीडियो में हम बात करने बाले है अटल पेंसन युजना के बारे में है तो सब्सक्राइब करने क्योंकि आपको मालूम है हमारा मिशन है इंडिया को फाइनिसलेविर बनाना तो आप हमारे उस मिशन में जुटके हमारा साथ दे सकने हैं स्वाईए जलते हैं नमस्का दोस्तों मैं हुई शैलेंड और स्वागा थे आपका मार्केट मिश्टी चैनल में जैसे के बात कर रहे थे अटल पैंसन योजना एक ऐसी स्कीम है जो छोटा सा पैसा निविस करने पर हमें एक बड़ा अमाउट देती है रेटायर्मेंट के बाद की जिन्द की हमारी स्वक्राइब करती है और हमें आगे का जीवन है अपन कैसे जीना उसके लिए हमारे काम रहे है तो आज के इस वीडियो में पूरा डिटेल में जानेगे जिससे आपके जो भी डाउट है वो किलियर हो सके और आप इसमें निव करोड से ज्यादा लोग नवेस कर चुके हैं सो वीडियो के अंतक वनियर है पूरा देखें इसकित ना करें कहीं आप से कुछ इंपोर्टेंट छूट ना जाए वो वीडियो पसंद आए तो लाइक जरू करिए जिससे हमारा उत्साय बड़े और आगे हम ऐसी वीडियो है क्या दिक अठल पेंसर ने भारत सरकान ने मोधी सरकान ने 2015 में चालू किया था अभी इसका पूरे पूरे आठ साल हो चुके है और इसमें अभी तक पांच करोड़ से ज्यादा लोग इसमें नवेस कर चुके हैं साथ इसमें नवेस कर सकता है और अपने कितना अमाउंट इसमें नवेस कर सकता है तो आपको पैसा कम देना पड़ेगा लेट शुरू करेंगे तो आपको पैसा ज्यादा देना पड़ेगा अठल पैसान योजना में कम से कम 20 साल का नवेस करना होता है और इसकी सुरुवात आप 18 साल से भी कर सकते हैं और अगर आप 40 साल के हो गए हैं तो भी सुरू कर सकते हैं आगे हम इसमें डेटेल में जाने हैं कितना अमाउंट डालना होगा अठल पैसान योजना का उद्देश बुड़ापे में हमें आर्थिक सुरुक्षा देना है जिससे हम अपने बुड़ापे यनि रेटायर्मेंट के बाद की जिन्दगी आसानी से जीच सकें उस समय हमारे पास एक ऐसा पैसा आता रहे जिससे हमारी आगे की जिन्दगी आस चलते हैं हमारे बॉड़ पे, और जानेंगे की बारी जिससे समझ में आ सके कि आपकी उमर के इसापसे आपको कितना निवेस करना होगा तो सबसे पहले premium की बात कर लेते हैं, उसके बात आगे हम जाने कहकर document लगेंगे और साथे साथ जानेंगे कि in case अगर कुछ casualty होती है तो उस atal pensan yojna का क्या होगा, कैसे पैसे हमें मिलेगा तो सबसे पहले हम बात कर रहे हैं atal pensan yojna, इसको हम बोलते हैं APY तो इसमें हम आगे बाद बढ़ें उससे पहले हम आपको बता नहीं देते कि प्रीमियम कितना लगेंगे यह नि कितना हमें पैसा किस उम्र के इसाब से भरना हो रहा है माल लेते हैं अगर हमारी उम्र 18 साल के हैं तीक अगर 18 साल का व्यक्ति स्टार्ट करता है मिनिमम इसकी जो साल एज है वो 18 साल है तो 18 साल का व्यक्ति अगर इसमें निवेश करना सुरू करता है और 60 साल तक करता है तो 60 साल बाद उसे कितना मन्थली मिलेगा तो जाब समझ लिजे अगर हम 42 रुपे महीने के जमा करते हैं तो हमें 1000 रुपे पैंसन मिलेगी 60 साल के बाद ठीक है 84 रुपे महीना जमा करेंगे तो 2,000 रुपे मिलेंगे 126 रुपे महीना जमा करेंगे तो 3,000 रुपे मिलेंगे 168 रुपे जमा करेंगे तो हमें 4,000 रुपे मिलेंगे और 210 रुपे जमा करेंगे तो हमें 5,000 रुपे महीने की पैंसन मिलेगी यह निया आपके उमर अभी 18 साल की है और आप अभी से सुरू करना चाहते हैं इसको तो आप 210 रुपए जमा कर गए 5,000 रुपए की हर महीने पैंसन ले सकते हैं आप चाहते हैं तो आप 40 साल के हो चुके हैं कोई बात नहीं है चाली साल के हो थोड़ा अमाउंट बढ़ जाएगा पैंसन लीजे आपको रिटायर्मेंट के बाल हर महीने 1,000 रुपए की पैंसन चाहिए तो आपको 292 रुपए जमा करने होंगे 542 रुपए अगर आप जमा करते हैं मंतだ अगर 40 साल के होंगे déb cues आप चाहते हैं की तीने जर की पैंसन मिलने तो आपको 833 रुपए जमा करना हो रुपए ही जमा करना है लेकिन अगर 40 साल के होगा है तो इको कि इसमें मिनिम्म 20 साल भरना जरूरी इसलिए 40 साल आखरी इसके बाद इसमें खाता नहीं खुलबा सकते हैं तो 1414 रुपए में आप 5,000 रुपए की मंतली पैंसिन सेक्यूर कर सकते हैं अब बात होगी मैंने 18 साल बता दिया और 40 साल बता दिया अब बात करते हैं कि अगर माल लीजे हम 19 साल से 39 नहीं 49 साल के बीच में हैं तो हमारा प्रीमियम कितना है गर हमें 5,000 की पैंसिन चाहिए त लिए तो कुतना हमें अगर में तीन धन ізher की पैंसन चाहिए तो कुतना प्रीमियम देना होगा तो इसके लिए हमने पूरी डिटेल वीडियो की डिसक्रप्शन में दिया आप वहां से जरू चेक कर सकते हैं कि 19 साल 20 साल किस तरीके से पहां से प्रीमियं जरुकि क्योंकि यह बहुत ज़्यादा लंबा हो जाता इसलिए हमने डिसक्रप्शन में डाल दिया आप बहां से जरू चक करें और साथी सथ अगर आप इस उम्र के बीच में आते हैं तो जब भी आप ओनलाइन खुलवाएंगे इसको जब भी खाता तो उस समय वह आपकी एज के अक अनी डॉक्वेंट लगेंगे पहला लगेगा आपका से विंग बेंक एकाउंट को को कैं कि अ तिका दूसरा आपका लगेगा आधार और नमबर ठीक है तीसरा आपका लगेगा एक्टिव मोवाईल नमबर क्या तो और इस यूजिनाम में लाग लेना इस उजिनाम एंह कहत खुलवाना है तो यह तीन चीज़ें आपके पास होनी चीए इस सेविंग अकाउंट आपके पास होना चीज़ नहीं है तो खुलवा लेना जहां से करवा वहां से खुलवा सकते हो आधार काड़ आपके पास हो गई और एक्टिव मुवाइल अगर मुवाइल नम्मर आपके अगर आपके पास होना जहां से खुलवा और आपके पास होना जहां सकते हो और हाफ याप अपना चे महीने में भी पैसा डाल सकता है तो यह बहुत अच्छी बाते माली जाब हर महीने नहीं है तो तीन महीने के सिलेप बना लें तो महीने साल में चार बार पैसा डालना होगा और आप छे महीने वाला यानि हाफ है ली चुनते हैं तो साल में दो बार पैसा डालना पड़ेगा पैसन कौन सा चुनना है वो आप अकाउंट खुलवाते समय चूज कर सकते हैं अगर खाता साल होने के बाद उसको पैंसन मिले जा रही है अगर साथ साल के बाद दोनों लोगों की मिरत्य हो जाती तो जो साथ साल तक उन्होंने जो पैसा भरा प्रीमियम के रूप में पूरा का पूरा पैसा उनके नोमिनी को मिल जाएगा अगर हम बात करें कि साथ साल से पहले ही किसी कि मिलत्य हो जाती तो क्या कर सकते हैं तो इस पाउस जो है उसका वो खाते में पैसा डाले कंटीनियूर सकता है और अपने पैंसन का हगदार हो सकता है यहीं पैंसन ले सकता है अगर वो चाहता है कि उसको कंटीनियू नहीं करना ह तो वहां तरी जितना वी पैसा जमा हो उस पैसे को पूरी तरह निकाल सकता है अब अठल पेंसें में खाता कैसे कोलें यह बड़ा सवाल है अठल पेंसेंज नियोजना में अगर आप खाता खुलना चाहते हैं तो दो तरीके एक online एक offline online तरीका यह है अगर आप net banking वारा यूज़ करते है आपको अच्छे समझ में आता तो आप net banking पे जाए वहाँ पे आपको option देखेगा ABPY का अठल pension यूज़ना का उसमें आप उसमें enroll कर सकते है वहाँ पे आप अपने हिसाब से आप कितना pension चाहिए आपको चुन सकते है जैसे आपको एक जार दो जार पांच जार तीन जार कितना चाहिए जैसे ही आप जो चूज करोगे उसके हिसाब से premium आपके सामने आजाएगा वो premium बाहर महीन एक quarterly और हाफर ली भर के उस pension का लाब ले सकते है दूसरी चीज़ अगर आपको ओनलाइन समझ में नहीं आता तो offline कर सकते हैं, offline जाएंगे किसी bank में आप नियरवाइ अपने जा सकते हैं वहाँ पे एक form मिलेगा, form के साथ कौन से document लगाने जो हमने अब यह board पर बताये दे आपको, आपको आधार कार, saving account और साथी साथ आपका mobile नमर, इस सारे document रडेच करके, उनको submit करेंगे, आपका खाता खुल जाएगा, premium आपकी age के इसाब से, और आप कितना pension चाते, 4,000-5,000 जो भी आप pension चाते हैं, retirement के बाद यहीं, 60 साल के बाद, उसके साब से आपका premium बन जाएगा, so overall अगर हम बात करें तो अटल pension यह हो जाएगा, बहुत अच्छी होजना है हर कोई चाता है कि उसके retirement के बाद कुछ ऐसा पैसा है, जो मंतली आता रहा है, जिससे आपको उसका जीवन यापन चलता रहा है, तो साथ ही साथ मैं आपको एक टिप देना चाहता हूँ, टिप ए है कि अगर आप income tax के दाएरे में आते हैं, तो इस युजना का लाव नहीं ले सकते हैं, आज कही वीडियो आपको पसंद आया होगा, जानकर अच्छी लगी होगा, अच्छी लगए तो अपने दोस्तों परीजनों में शेयर करें, और उनलों को जरूर शेयर करें जो अठल पैंसन युजना का लाव लेना चाहते हैं, या ऐसे बेक्ती हैं, जो चाहते हैं कुछ ऐसा पैसा उनके पास आए, जिससे वो अपना आगे की जिन्दगी आसाने से जी सके है, तो इन्वेस्मेंट और फाइनस की जानकर ये के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, तब तक के लिए नमस्कार, जहें